तो देखो स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट्स वाला चैप्टर हम लोगों का चल रहा था, जिसमें हम लोगों ने कल एक्सरसाइज 6.3 का डिस्कशन किया था उसके कुछ सवालों का। तो उसी सेम एक्सरसाइज 6.3 का जो ये क्वेश्चन नंबर सात है और जो क्वेश्चन नंबर आठ है, इसका आज हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं। देखते हैं कि इन सवालों को हमें कैसे करना है। देखो क्या बोला गया है, पहले क्वेश्चन की स्टेटमेंट को आप समझने की कोशिश करिए, वो आपसे क्या बोलना चाह रहा है आप उसको समझने की कोशिश करिए, उसकी लैंग्वेज को समझने की कोशिश करिए, ठीक है। जब आप उसको समझेंगे तब आपको समझ में आएगा कि अच्छा ये चीज़ ऐसी, ये चीज़ वैसी, इसको ऐसे करेंगे, ठीक है ना। अच्छा खैर आगे बढ़ते हैं। तो अब आगे क्या कहानी है, एक क्लास एट्थ है, चलो ठीक है अच्छी बात है, तुम्हारी ही क्लास के बच्चे हैं, तुम्हारे ही एज ग्रुप के हैं, उन लोगों ने कुछ पैसे टोटल मिलाकर डोनेट किए। बताओ इतने पैसे उन्होंने डोनेट किए, किसको डोनेट किए? अलग-अलग देखो एनजीओज होते हैं, अलग-अलग सरकार के या स्टेट गवर्नमेंट के फंड्स होते हैं, तो कहाँ पे डोनेट किया वो हम लोगों का टॉपिक ऑफ कंसर्न नहीं है भैया, कहीं भी किया होगा कोई दिक्कत नहीं है, करने दो उसको, ठीक है। अच्छा, prime minister national relief fund में उन्होंने बच्चों ने मिलकर two thousand four hundred and one rupees donate कर दिया है, ठीक है। ये इनका डोनेशन का टोटल अमाउंट है। तो अपन पहले अपनी इंफॉर्मेशन को लिख लेते हैं कि टोटल, ठीक है, अमाउंट, ठीक है, डोनेटेड कितना है बताओ, total amount donated equal to rupees two four zero one, ठीक है, बराबर। अच्छा चलो बहुत अच्छी बात है। अब बोला जा रहा है each student donated as many rupees as the number of students in the class. अब देखो ये जो लाइन है ना, ये लाइन एक्चुअली आप लोगों के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, इसी से आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन का मतलब समझ में आ रहा है, इस लाइन का आपको मतलब समझ में आ रहा है तो अच्छी बात है। अगर आपको इसका मतलब नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है, तो आपको फिर क्वेश्चन को करने में दिक्कत होगी। हाँ, एक तरीका ये होता है कि कई बच्चे रट लेते हैं सोल्यूशन को, बट रटना is not at all a good option for maths. तो आप इसका मतलब समझिए, और ये मतलब समझना कोई मैथ्स की क्लास का काम नहीं है, इस लाइन का मीनिंग समझना इंग्लिश सब्जेक्ट से रिलेटेड है। अगर आपकी इंग्लिश लैंग्वेज पे कमांड अच्छी है, सामने वाली स्टेटमेंट या सेंटेंस आपको क्या कहना चाह रही है आप उसको हिंदी में डिड्यूस कर सकते हैं, उसका मतलब समझ सकते हैं, तो ऑब्वियस है कि आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। बट अगर आपकी इंग्लिश में कमांड अच्छी नहीं, आपको यही नहीं समझ में आता इसका मतलब क्या, उसका मतलब क्या, तो ऑब्वियसली दिक्कत होने वाली है।
चलो देखते हैं क्या बातचीत बोल रहा है। खैर कंटिन्यू करते हैं। टॉपिक ये है कि ईच स्टूडेंट, देखो जैसे मान के चलते हैं मेरे पास एट्थ क्लास के दस बच्चे हैं, दस नहीं रखते हैं, मान लेते हैं नाइन बच्चे हैं, मान के चलते हैं। अब ईच स्टूडेंट मतलब हर एक स्टूडेंट, मान लेते हैं मेरे पास एक है राम, ज़्यादा हो जाएंगे यार, श्याम, एक है मेरे पास घनश्याम, एक है मेरे पास सीता, एक है मेरे पास गीता, एक है मेरे पास राधा, ऐसे करके मान के चलिए मेरे पास छः बच्चे हैं एट्थ क्लास के। मेरे पास कितने बच्चे हैं? मेरे पास छः बच्चे हैं एट्थ क्लास के। ईच स्टूडेंट का मतलब होता है हर एक लड़का और हर एक लड़की। मतलब कल को अगर राधा कहेगी कि नहीं नहीं मुझको नहीं देना है पैसे, तो ये नहीं चलेगा। हर बच्चे को पैसे देना कंपलसरी है। हर बच्चे को पैसे देना क्या है बोलो? कंपलसरी है। हर बच्चा पैसा देना ही देना है। आप अगर ये बोलोगे नहीं नहीं मैडम हमको पैसे नहीं देने, अब नहीं मैडम मैं पैसे नहीं दूंगी, ये नहीं चलेगा। आपको पैसा देना है मतलब आपको पैसा देना है, ये इस तरीके का ज़बरदस्ती है, ठीक है। अब अगर मान लेते हैं कल को राम बोलेगा मैडम मैं दो रुपये दूंगा, श्याम बोलेगा मैडम मैं बीस रुपये दूंगा, गीता बोलेगी नहीं मैडम मैं तो थर्टी रुपीज़ दूंगी, ऐसा भी नहीं चलेगा, ऐसा भी नहीं चलेगा, ठीक है, ऐसा नहीं चलेगा। अगर आपको पैसे देने हैं तो देखो स्कूल की टीचर ने बोला कि हर एक बच्चा पैसे देगा, लेकिन कितने देगा? As the number of students in the class. मान लेते हैं मैं एट्थ क्लास को पढ़ाती हूँ और मेरी क्लास में छः बच्चे हैं, तो छः बच्चे हैं इसीलिए राम भी कितने देगा? छः रुपये, श्याम भी कितने देगा? छः रुपये, गीता भी कितने देगी? छः रुपये, सब छः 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 रुपये देंगे, ठीक है। अब मान लेते हैं तुम किसी अदर ट्यूशन में जा रहे हो, वहाँ मान लेते हैं पचास बच्चे पढ़ते हैं एट्थ क्लास के एक रूम के अंदर, मान के चलते हैं, तो वहाँ पे तुमको कितने पैसे देने पड़ेंगे? छः रुपये नहीं, वहाँ देने पड़ेंगे पचास रुपये। मतलब जितने बच्चे क्लास में हैं उतने पैसे हमको देने पड़ेंगे, जितने बच्चे क्लास में हैं उतने पैसे हमको देने पड़ेंगे, जितने बच्चे क्लास में हैं उतने पैसे हमको देने पड़ेंगे। अभी क्या ये लाइन समझ में आई कि जो वर्ड लिखा है each student donated as many rupees as the number of students, क्या आपको इसका मतलब समझ में आया? हाँ मैडम, इसका मतलब समझ में आ गया कि ये क्या कहना चाह रहा है कि हर एक बच्चा उतने ही पैसे देगा जितने बच्चे वहाँ पर हैं, हर एक बच्चा उतने पैसे देगा जितने बच्चे वहाँ पर हैं। अभी जो क्वेश्चन बोला गया है, क्या उस क्वेश्चन में आपको ऐसा बताया गया क्या कि उस क्लास एट्थ में कितने बच्चे हैं? नहीं बताया मैडम।
देखो ना कहाँ बताया है, सिर्फ इतना लिख दिया है कि क्लास एट्थ के स्टूडेंट्स हैं, क्लास एट्थ के स्टूडेंट्स ने इतने रुपीस डोनेट किए। बताया क्या कि कितने बच्चे हैं, नहीं बताया। तो ऐसे में मैं ये लेट करती हूँ कि जो क्वेश्चन वाला है कि लेट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है, इन क्लास एट्थ, उसको मैं कितना मान लेती हूँ, एक्स अज्यूम कर लेती हूँ। ठीक है, क्यों मैंने एक्स अज्यूम किया? जैसे मैं आपको क्या बोल रही थी कि मान लो मेरे पास छः बच्चे पढ़ते हैं, मान लो किसी अदर स्कूल में या किसी अदर ट्यूशन में पचास बच्चे पढ़ रहे हैं, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन वाले को भी बताना चाहिए था ना उसके पास कितने बच्चे पढ़ रहे हैं। उसने नहीं बताया, सोचो उसने नहीं बताया, वो मना कर दिया आपको बताने से। अरे यार जब तक तू बताएगा ही नहीं कि तेरे पास कितने बच्चे पढ़ रहे हैं, मैं तुझको कैसे सवाल सॉल्व करके बताऊंगी, बताओ। तो मैंने ऐसा अज्यूम किया कि उस क्लास में कितने बच्चे हैं, एक्स बच्चे हैं। अब अगर मान के चलो एक क्लास में छः बच्चे होते, मान के चलो एक क्लास में अगर छः बच्चे होते तो हर एक बच्चा कितने पैसे देता? मैडम हर एक बच्चा छः रुपये देता। एक क्लास में अगर तीन बच्चे होते तो हर एक बच्चा कितने पैसे देता? हर एक बच्चा मैडम आपका तीन रुपये देता। अब आपकी जो क्लास है, इस क्लास में बताओ कितने बच्चे हैं? मैडम इस क्लास में एक्स बच्चे हैं। बोलो इसमें कितने बच्चे हैं? मैडम इस क्लास में एक्स बच्चे हैं। तो हर एक बच्चा कितने पैसे देगा? हर एक बच्चा एक्स रुपीस देगा। हर एक बच्चा कितना देगा? एक्स रुपीस। हर बच्चा एक्स रुपीस क्यों देगा? क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है कि बच्चों को उतने ही पैसे देने हैं जितने उनके यहाँ स्टूडेंट हैं, जितने उनके यहाँ क्या है बोलो, स्टूडेंट हैं। अगर एक्स स्टूडेंट है आपकी क्लास में तो आप एक्स रुपीस दोगे। अगर आपकी क्लास में एक्स स्टूडेंट्स हैं तो आप क्या दोगे? एक्स रुपीस दोगे। क्या बात समझ में आ रही है? अगर आपकी क्लास में एक्स स्टूडेंट्स हैं तो आप कितने रुपीस दोगे? आप एक्स रुपीस दोगे। क्या ये बात दिमाग में जा रही है? क्या ये क्लीन हो रहा है वाला पॉइंट? अच्छा चलो बहुत अच्छी बात है अगर क्लीन हो रहा है तो। तो इसी के नीचे हम लाइन में लिखेंगे देयरफॉर अमाउंट, ठीक है, डोनेटेड बाय ईच स्टूडेंट, है ना। हर एक बच्चा कितने पैसे देगा? हर एक बच्चा रुपीस एक्स देगा। तो यहाँ मैंने ऐसा लिख दिया कि हर एक बच्चा कितने पैसे देगा, एक्स। तुम भी एक्स दोगे, मैं भी एक्स दूंगी, हम सब कितने कितने पैसे देंगे? एक्स एक्स रुपीस देंगे। हम सब कितने कितने पैसे देंगे? एक्स एक्स रुपीस देंगे। क्या ये बात दिमाग में जा रही है? हम कितने कितने पैसे देंगे? हम सब लोग एक्स एक्स रुपीस देंगे। Is it clear? Okay, ठीक है, डन। अब एक कॉमन सेंस की बात है, ठीक है, एक कॉमन सेंस की बात है, कॉमन सेंस की बात अपन करते हैं।
एक लड़की है, दुकान में गई, दुकान वाले से पूछती है कि भैया नटराज पेंसिल कितने की आती है? दुकान वाले ने कहा तीन रुपए की। खैर, जब मैं छोटी थी तब तो दो रुपये और तीन रुपए की आती थी, मुझे आपका कॉस्ट नहीं पता कि आप कितने की आती है। पेंसिल खरीदे तो ज़माना हो गया है है ना? तो उसने बोला, मैडम, तीन रुपए की आती है। लड़की को बोला, बेटी, तीन रुपए की आती है। अब लड़की को लेनी है ट्वेल्व पेंसिल्स। लड़की को कितनी पेंसिल्स खरीदनी है? ट्वेल्व। कितनी पेंसिल खरीदनी है बोलो लड़की को? उसको खरीदनी है ट्वेल्व पेंसिल्स। अब लड़की कैसे करेगी बताओ काउंटिंग कि कितने पैसे दे दुकानदार को? बताओ, दो तरीके। या तो वो लड़की पगले जैसे ऐसा करेगी, three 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 three, ऐसे कितनी बार थ्री लिखेगी वो लड़की? ऐसे वो थ्री लिखती जाएगी कितनी बार बोलो? ऐसे वो लिखती जाएगी ट्वेल्व बार। फिर काउंट करेगी three plus three six, six plus three nine, nine plus three twelve, ऐसे करेगी। लेकिन वो लड़की तो बड़ी स्मार्ट है, वो बोलती है कि अच्छा टोटल पैसे कितने देने हैं, कैसे निकाला जाता है? जो भी आइटम आप परचेज कर रहे हो, ठीक है, जो भी आइटम आप परचेज कर रहे हो उस आइटम की आप क्या कर लो, उस आइटम की आप क्या कर लो, उस आइटम की आप कॉस्ट जितनी भी है कॉस्ट वो लिख लो, मल्टीप्लाई आपने कितने आइटम खरीदे आप वो लिख दो, मल्टीप्लाई आपने कितने नंबर ऑफ आइटम्स खरीदे आप वो लिख दो। तो एक पेंसिल की कॉस्ट तीन रुपए है, मल्टीप्लाई वो कितना आइटम खरीद रही है बारह, तो उससे उसको टोटल पता चल जाएगा। तो टोटल निकालने का क्या तरीका होता है कि आपके पास जितनी भी क्वांटिटी है उसको मल्टीप्लाई कर दो एक वाली वैल्यू से, उसको मल्टीप्लाई कर दो किससे, एक वाली वैल्यू से। तो अगर कोई अभी तुमसे पूछेगा कि देयरफॉर टोटल अमाउंट डोनेटेड, कि बच्चों ने मिलकर टोटल कितना अमाउंट डोनेट किया, तो क्या जवाब दोगे? क्या जवाब दोगे कि एक बच्चे ने कितना किया, amount donated by one student, ठीक है, एक बच्चे ने कितना दिया बराबर। अच्छा, मल्टीप्लाई करेंगे इसको हम किससे, टोटल बच्चों से, कि टोटल कितने बच्चे हैं, है ना, टोटल कितने बच्चे हैं, इससे हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। तो इससे हमें ये पता चल जाएगा कि अच्छा टोटल अमाउंट इतना डोनेट किया गया, टोटल अमाउंट इतना डोनेट किया गया। अब क्वेश्चन में आपको पहले से बोला जा रहा है कि टोटल अमाउंट कितना डोनेट किया गया है, two four zero one. Question में पहले से बोला जा रहा है कि टोटल अमाउंट कितना डोनेट किया गया है, टू फोर ज़ीरो वन। तो टोटल अमाउंट डोनेटेड की जगह लिख दिया टू फोर ज़ीरो वन, फिर इक्वल टू की जगह इक्वल टू।
एक स्टूडेंट बताइए कितना पैसा दे रहा है? एक स्टूडेंट एक्स रुपीज दे रहा है। मल्टीप्लाई ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं? टोटल स्टूडेंट्स को भी हमने कितना अज्यूम किया है? एक्स तो यहाँ पे भी आएगा एक्स ध्यान रखिएगा एक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स कितना होता है? एक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स होता है एक्स का square. X multiply by x कितना होता है? एक्स का स्क्वायर। तो यहाँ से आ गया एक्स का स्क्वायर। और लेफ्ट हैंड साइड में क्या आ गया? Two four zero one. अब मुझे क्या फाइंड करने को बोला है? मुझे आ, मिला क्या? मुझे मिला एक्स का स्क्वायर। मुझे क्या मिला? मुझे मिला एक्स का स्क्वायर। मुझे क्या मिला? एक्स का स्क्वायर। मुझे क्या मिला? मुझे मिला एक्स का स्क्वायर, है ना? मुझे क्या मिला? मुझे मिला एक्स का स्क्वायर। मुझे चाहिए परंतु एक्स। तो एक्स कैसे निकालेंगे? एक्स स्क्वायर अगर दिया है और अगर आपको एक्स निकालना है तो आपको क्या करना पड़ता है? स्क्वायर रूट लेना पड़ता है। तो एक्स स्क्वायर का जब आप स्क्वायर रूट लोगे तो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा बताओ? X square square root x square का कितना हो जाएगा? X. Two four zero one का कितना होगा? अब देखिए टू फोर जीरो वन का कितना होगा वो आपको निकालना पड़ेगा। आपको क्या मैंने स्क्वायर रूट निकालना सिखाया है? यस मैडम, आपने स्क्वायर रूट निकालना सिखाया है प्राइम फैक्टराइजेशन से। तो आपको जो मैंने स्क्वायर रूट निकालना सिखाया है आप उस मेथड को यूज़ करिए और उस मेथड को यूज़ करने के बाद आप क्या कर दीजिए, फटाफट जाइए एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करिए। तो ये मैं आपके लिए छोड़ रही हूँ ये काम, है ना। ये काम आप मुझे कैलकुलेट करके बताइएगा कि एक्स की वैल्यू स्क्वायर रूट निकालने के बाद कितनी आई। उम्मीद करती हूँ स्क्वायर रूट निकालना सबको आता है, ठीक है, सब सिखाए हैं ना तो आना ही चाहिए यार, है ना। तो ये आपके निकालने के लिए हम छोड़ रहे हैं। डन। अच्छा, वैसे क्वेश्चन में फाइंड क्या करना था? फाइंड करने को बोल रहा था number of students in the class, कि बताओ उस क्लास में कितने बच्चे हैं, ये वो बोल रहा था। अरे वाह, ये तो हमने फाइंड कर लिया। कैसे फाइंड कर लिया? हमने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को कितना अज्यूम किया था? एक्स। अगर एक्स पता चल जाएगा स्क्वायर रूट निकालने के बाद तो हम लिख देंगे देयरफॉर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है, इन क्लास एट are, कि क्लास एट में कितने बच्चे हैं, इतने बच्चे हैं। तो आपको वो स्क्वायर रूट से एक्स निकालना पड़ेगा, ठीक है। आपको स्क्वायर रूट से क्या निकालना पड़ेगा? एक्स निकालना पड़ेगा। कैसे? प्राइम फैक्टराइजेशन से कर सकते हो, अगर लॉन्ग डिवीजन मेथड आती है उससे कर सकते हो। अगर आपको पहले से याद है, जैसे कि मुझको याद है कि टू फोर ज़ीरो वन का स्क्वायर रूट फोर्टी नाइन होता है, तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो, अदरवाइज आप सॉल्व कर लीजिए रफ में और फिर यहाँ लिख दीजिए, है ना। तो तरीके बहुत हैं, आप कौन सा तरीका यूज़ कर रहे हो is up to your choice, ठीक है। चलो, तो ये क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अभी नेक्स्ट सवाल की तरफ मूव करते हैं जो इसी के जैसा है, सेम टू सेम, कोई डिफरेंस नहीं है इसमें, है ना। खैर क्वेश्चन को पढ़ते हैं। देखो, एक जगह है, लेट्स से एक स्कूल है मान लेते हैं, वहाँ पे ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया, करवाते हैं स्कूल वाले ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करवाते हैं। इस ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम में दो सौ, दो हज़ार, नॉट दो सौ, टू ज़ीरो टू फाइव जो प्लांट्स हैं are to be planted in a garden. मतलब एक गार्डन के अंदर में 2025 प्लांट्स लगाने के थे। मतलब टोटल प्लांट्स कितने लगने वाले हैं उस गार्डन के अंदर, टोटल प्लांट्स कितने लगेंगे 2025। तो यहाँ पे लिख देते हैं total plants to be planted, ठीक है, जो आप प्लांट करना चाह रहे हो total plants to be planted वो कितने आ जाएंगे, इक्वल टू 2025। डन, ठीक है मैडम, डन हो गया। अब आगे आप क्वेश्चन को पढ़िए अच्छे से, उसकी लैंग्वेज को समझिए। इन सच अ वे, ध्यान से सुनना, each row contains as many plant as the number of rows. अब इसका मतलब समझेंगे। जैसे ऊपर वाले क्वेश्चन में उसने आपको क्या कहा था कि जितने बच्चे होंगे, है ना, एक क्लास में जितने बच्चे होंगे पैसे भी उतने ही जाएंगे। मतलब अगर एक क्लास में तीन बच्चे हैं तो पैसे हर एक बच्चा कितना देगा, तीन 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 तीन, है ना, तीन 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 देगा। अगर किसी क्लास में ग्यारह बच्चे हैं तो हर बच्चे कितना पैसा देंगे, ग्यारह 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 ग्यारह। सिमिलरली इस क्वेश्चन में भी आपको सेम वही लैंग्वेज बोली गई है कि each row contain as many plant as the number of rows. मतलब जितनी रोज होंगी प्लांट भी उतने ही लगाएंगे, है ना, प्लांट भी हम उतने ही उस रो में लगाएंगे। अगर कोई बोलना चाह रहा है कि मैडम चार रोज बनाएंगे तो चार रोज मतलब एक रो में प्लांट भी कितने लगाने हैं, फिर चार लगाने हैं। एक रो में फिर प्लांट भी कितने लगाने हैं, चार लगाने हैं। एक रो में प्लांट भी कितने लगाने हैं, चार लगाने हैं। एक रो में प्लांट भी कितने लगाने हैं, चार लगाने हैं। फिर डन। अच्छा चलिए ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे जैसे ऊपर हमने अज्यूम किया था कि मान लेते हैं एक क्लास के अंदर एक्स स्टूडेंट्स हैं, तो यहाँ पे हम लोग क्या मान लेते हैं कि let number of rows equal to x. ठीक है, हमने उसको क्या मान लिया, हमारे पास कितनी रोज हैं, एक्स रोज हैं। हमने क्या मान लिया कि हमारे पास कितनी रोज हैं, एक्स रोज हैं। हमारे पास कितनी रोज हैं, एक्स रोज हैं, ऐसा हमने मान लिया। अब क्वेश्चन वाला क्या कह रहा है, each row contains as many plant as the number of rows. मतलब जित-, कितने प्लांट लगाने हैं, एक रो में कितने प्लांट लगेंगे, जितनी रोज होंगी। एक रो में कितने प्लांट लगेंगे, जितनी रोज होंगी। So therefore number of plant in one row, एक रो में कितने प्लांट लगेंगे, एक रो में कितने प्लांट लगेंगे? जितनी रोज होंगी। कितनी रोज है? एक्स रोज है। कितनी रोज है? एक्स रोज है। कितनी रोज है? एक्स रोज है। तो वहाँ पे प्लांट भी कितने लगेंगे? एक्स लगेंगे। वहाँ पे प्लांट भी कितने लगेंगे? एक्स लगेंगे। ये ऊपर वाले क्वेश्चन के जैसा ही है कि एक क्लास में अगर दस बच्चे हैं तो एक बच्चा कितने पैसे लेकर आएगा घर से? दस रुपए लेकर आएगा। तो वैसे ही अगर अपन ने नंबर ऑफ़ रोज को एक्स मान लिया है, अगर अपन ने नंबर ऑफ़ रोज को एक्स मान लिया है और अगर कोई आपसे ये पूछ रहा है कि बताइए कि आ, कितने आपको क्या लगाने हैं, प्लांट लगाने हैं, तो आप क्या बोलोगे कि मैं एक प्लांट, एक रो में एक्स प्लांट लगाऊँगा। मैं एक रो में कितने प्लांट लगाऊँगा? मैं एक्स प्लांट लगाऊँगा। तो ऐसे करते करते टोटल प्लांट्स, टोटल प्लांट्स कितने होंगे, कैसे निकालेंगे टोटल प्लांट्स? जैसे हमेशा टोटल निकालने का एक ही तरीका होता है, हमेशा टोटल निकालने का एक ही तरीका होता है। और वो एक तरीका क्या होता है बोलो टोटल निकालने का? वो एक तरीका होता है टोटल निकालने का ये कि आपके पास जो एक की क्वांटिटी है, आपके पास जो एक वाली क्वांटिटी है, जो आपके पास एक वाली क्वांटिटी है, है ना, यानी कि number of plants in one row, number of plants in one row, आप इसको मल्टीप्लाई कर दो, किससे मल्टीप्लाई कर दो? टोटल नंबर ऑफ रोज से, जितनी नंबर ऑफ रोज आपके पास हैं, टोटल आइटम जितने हैं उससे मल्टीप्लाई कर दो। अब क्वेश्चन में पहले से बोल के रखा है, क्वेश्चन में पहले से बोल के रखा है कि बोलो क्या कि टोटल प्लांट्स आपके पास कितने हैं, टू ज़ीरो टू फाइव। मैं नहीं कह रही, क्वेश्चन वाला कह रहा है। और क्वेश्चन में ये चीज़ हम लोगों ने लिख ली है कि number of plants in one row कितने होंगे, एक्स होंगे। Number of plants in one row कितने होंगे, एक्स होंगे। ये हम लोगों ने पहले से ये चीज़ लिख ली है कि number of plants in one row कितने होंगे, एक्स होंगे। और हमने ये चीज़ पहले से लेट भी कर ली है कि नंबर ऑफ रोज भी कितनी होंगी, एक्स होंगी। नंबर ऑफ रोज भी कितनी होंगी, एक्स होंगी। नंबर ऑफ रोज भी कितनी होंगी, एक्स होंगी। तो यहाँ से two zero two five equal to किसके आ गया, एक्स स्क्वायर के बराबर आ गया, है ना। यहाँ से टू ज़ीरो टू फाइव किसके बराबर आ गया, एक्स स्क्वायर। लेकिन हमको तो एक्स स्क्वायर नहीं चाहिए, हमको तो एक्स चाहिए। तो हम क्या करेंगे, टेकिंग स्क्वायर रूट, हम क्या ले लेंगे, स्क्वायर रूट ले लेंगे। और अगर मैडम हमने स्क्वायर रूट लिया तो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट हो जाएगा एक्स, और टू ज़ीरो टू फाइव का स्क्वायर रूट आपको निकालना पड़ेगा। अब अगर आपको डायरेक्टली याद है तो आप लिख दीजिए कि हाँ करके इसका स्क्वायर रूट इतना होता है, ठीक है, आप डायरेक्टली लिख दीजिए, है ना। जैसे मुझको पता है कि ये किसका स्क्वायर रूट होता है, ये स्क्वायर रूट होता है फोर्टी फाइव का, तो मैं डायरेक्टली लिख दूंगी x equal to forty five. अब अगर आपको डायरेक्टली याद नहीं है तो आप रफ में बाजू में थोड़ा सा रफ वर्क करिए, प्राइम फैक्टराइजेशन तरीका यूज़ करिए या लॉन्ग डिवीजन, जो भी आपको पसंद है, और उस तरीके से आप फटाफट फटाफट क्या कर लीजिए, निकाल लीजिए कि कितना आएगा एक्स की वैल्यू, तो जो कि हमने निकाल लिया। बताओ है ना? तो इस तरीके से find the number of rows and the number of plants in each row. ये जो हमको पूछा गया था कि फाइंड करिए नंबर ऑफ रोज कितनी होंगी, तो बताओ नंबर ऑफ रोज कितनी होंगी बताओ। हमने नंबर ऑफ रोज को क्या अज्यूम किया था? एक्स अज्यूम किया था। तो हमारे पास नंबर ऑफ रोज कितनी निकल के आई? 45 निकल के आई। हमारे पास नंबर ऑफ रोज कितनी निकल के आई? 45 निकल कर आई। तो हम यहाँ पे लिख देंगे therefore number of rows equal to कितना? 45। कि नंबर ऑफ रोज कितनी है हम लोगों के पास? 45 है। उसके अलावा और क्या बोला गया क्वेश्चन में? Find the number of plants in each row. हर रो में कितने प्लांट लगेंगे ये भी जाओ जाके कैलकुलेट करो, ऐसा क्वेश्चन वाले ने कहा। तो हमने क्या कहा था कि एक रो में कितने प्लांट लगेंगे? एक्स प्लांट लगेंगे, क्योंकि क्वेश्चन वाला कह रहा था कि दोनों की वैल्यू क्या होनी चाहिए? सेम। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि number of plants in each row, हर एक रो में कितने प्लांट्स लगने वाले हैं? 45 प्लांट्स लगने वाले हैं। ये हर एक रो में कितने प्लांट लगने वाले हैं? 45 प्लांट्स लगने वाले हैं। सो इन this way हम लोगों का ये क्वेश्चन होता है ख़त्म। तो हमने टोटल दो क्वेश्चन इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस किए। अगर इसमें कुछ ऐसा है कि नहीं मैडम ये पॉइंट नहीं समझ में आया तो मुझको बताओ, फिर हम लोग उस पर आगे और फर्दर डिस्कशंस करेंगे। बट चीज़ें काफ़ी आसान थी, अगर तुम थोड़ा सा दिमाग खोल कर करोगे, समझने की कोशिश करोगे, क्योंकि वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, है ना। वर्ड प्रॉब्लम्स में आपको थोड़ा तो देखो अपना इनपुट डालना पड़ेगा, ऐसे ही वर्ड प्रॉब्लम्स नहीं बन जाते हैं। तो जब आप थोड़ा सा इनपुट डालेंगे, मेहनत करने की कोशिश करेंगे तो बन जाएगा, ठीक है। चलिए फिलहाल अभी अपन, अ, इस वीडियो को यहाँ रोकते हैं और कल इसके आगे यहीं से।